Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy YouTube channel. आज हम करने जा रहे हैं class 11 physics term 2 के chapter oscillation से एक और important derivation which is oscillations of a liquid in a U tube. नहीं, ये वाली यूट्यूब नहीं जिसमें आप वीडियो देख रहे हो। यू शेप की ट्यूब में लिक्विड ऑसिलेट करता है और वो shm करता है और उस shm का हमें टाइम पीरियड निकालने के लिए बोला जाता है। क्या बोल गए सर, अभी बताता हूं। देखो बच्चों, ये है एक यू शेप की ट्यूब, ये एक यू ट्यूब है और इसमें हमने ये रेड कलर का एक लिक्विड डाल दिया जो ऑब्वियसली दोनों लिम्स में बराबर लेवल पर होगा। अगर हमने इसके साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करी है, हमने जस्ट इसमें एक लिक्विड डाल दिया है, तो दोनों लिम्स में उस लिक्विड का लेवल बराबर होगा। अब अगर इस यू ट्यूब को पकड़ के टेढ़ा किया जाए, इसको पकड़ के टेढ़ा किया जाए और फिर सीधा कर दिया जाए, जब हम टेढ़ा करेंगे तो एक लिम्ब से लिक्विड नीचे जाएगा, दूसरी तरफ से ऊपर आ जाएगा। और जब आप इसको सीधा करोगे तो फिर ये लिक्विड वापस अपनी इस इक्विलिब्रियम पोजीशन को अटेन करने के चक्कर में oscillations कर देगा, है ना, शुरू कर देगा। जैसे एक लिम्ब में लिक्विड नीचे चला गया, दूसरे में ऊपर चला गया, तो अब ये इधर से नीचे जाएगा, लेकिन ये ज्यादा मोमेंटम गेन करने की वजह से ज्यादा नीचे चला जाएगा, इसको धक्का पड़ेगा पुड़ुक, तो इधर से ये ऊपर चला जाएगा, फिर ये नीचे आएगा पुड़ुक, तो ये ऊपर चला जाएगा। तो इसमें क्वेश्चन ये आता है कि हमको प्रूव करना है कि ये लिक्विड shm कर रहा है, यानी सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रहा है, और हमने उस shm का टाइम पीरियड भी निकालना है। तो मैं पहले भी तुमको बता चुका हूं, एक बार फिर बता देता हूं कि shm कोई भी कर रहा है बॉडी, वो तब प्रूव होता है जब एक ऐसी इक्वेशन आपको मिल जाए बॉडी की उसकी इक्विलिब्रियम वाली पोजीशन से जो डिस्प्लेसमेंट है वो y है, और जिस फोर्स की वजह से ऑसिलेशन हो रहा है, जिसको बोलते हैं रीस्टोरिंग फोर्स, क्योंकि वो फोर्स बॉडी को अपने ओरिजिनल कॉन्फ़िगरेशन में रीस्टोर करना चाहती है। रीस्टोरिंग फोर्स, यहां माइनस का साइन होगा, तो यहां जो बचता है वो k होता है, which is called the spring factor. तो ये हमें k ढूंढना होता है टाइम पीरियड निकालने के लिए। बट अगर एक ऐसी इक्वेशन आ जाए F equal to minus into a constant into y, तो प्रूव हो जाता है कि ये body simple harmonic motion perform कर रही है। और वहीं से टाइम पीरियड भी आ जाता है, क्योंकि टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है 2 pi under root mass of the oscillating body divided by K। ये वाला जो के यहां पे आया था, ये सारी चीजें आपको पिछले लेक्चर्स में भी बताई जा चुकी हैं। तो जब हमने इसको टेढ़ा किया और फिर सीधा किया तो होगा क्या, एक तरफ से लिक्विड का जो लेवल है वो नीचे चला जाएगा, इतना नीचे चला गया, तो जितना इधर से नीचे जाएगा उतना ही इधर से ऊपर भी जाएगा। भाई साहब ये नीचे गया तो किधर गया, इधर से ऊपर जाएगा। तो ये जो इसके लिम्स में, ये जो लेवल में डिफरेंस क्रिएट हुआ है लिक्विड का, इसकी वजह से oscillations होंगी।
लेकिन इसकी वजह से oscillations क्यों हो रही हैं? मान लेते हैं एट एनी इंस्टेंट, देखो ये इसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन थी ना, ये मार्क थोड़ा सा रह गया, यहां पे था ये पहले, ये लेवल यहां था और ये लेवल यहां था। मान लो एट एनी इंस्टेंट इसकी जो इक्विलिब्रियम पोजीशन से डिस्प्लेसमेंट है वो वाई है, देखो ये यहां मार्क करना चाहिए ना वाई, है ना, इक्विलिब्रियम पोजीशन से जो डिस्प्लेसमेंट है वो वाई है, तो ये, ये वाला वाई होता है ना, जो उसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन से जितनी दूर होता है वो वाई होता है, समझ गए। तो इससे हुआ क्या, अब इसका लेवल यहां आ गया, इस लेवल पे ये लेवल यहां आ गया, तो ये जो एक्स्ट्रा लिक्विड है यहां पे एक्स्ट्रा, इस एक्स्ट्रा लिक्विड का जो वेट है वो नीचे धक्का मारेगा। आप इसको ऐसे समझो जैसे एक पुली है, पुली में दोनों तरफ बराबर वेट टांग दें तो कोई भी नीचे नहीं जाएगा, ना इधर से नीचे जाएगा ना इधर से नीचे जाएगा। लेकिन अब, अब जब, जब ये इक्विलिब्रियम पोजीशन में था तो दोनों तरफ जब बराबर थी, लेवल बराबर थे, तो दोनों तरफ वेट बराबर था। लेकिन इस केस में क्या है, जैसे पुली में एक तरफ वजन ज्यादा हो तो जिस तरफ वजन ज्यादा रहता है वहां से नीचे जाता है, इधर से ऊपर जाता है, तो यहां पर ये वेट एक्स्ट्रा है, तो इस वेट का इसको एक धक्का पड़ेगा नीचे। ये जो एक्स्ट्रा वेट आ गया ना लिक्विड का, इधर सिर्फ यहीं तक है, यहां पर यहां से यहां तक है, जो एक्स्ट्रा वेट आ गया लिक्विड का, ये धक्का मारेगा इसको नीचे, ठीक है, वापस इसको भेजेगा। तो भेजेगा तो क्या होगा कि ये मोमेंटम गेन कर लेगा, तो इधर से यहां नहीं रुकेगा, ज्यादा ऊपर चला जाएगा। लेकिन जब ज्यादा ऊपर जाएगा तो इधर एक्स्ट्रा लिक्विड आ जाएगा, तो फिर वो धक्का मारेगा नीचे, समझ रहे हो। तो ये ऑसिलेशन करने लगेगा। यानी कि रिस्टोरिंग फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा है? रिस्टोरिंग फोर्स प्रोवाइड कर रहा है weight of the liquid, weight of the liquid, extra weight in column of length. ये, ये लेंथ कितनी हुई टोटल? देखो अगर इधर से वाई ऊपर गया है तो ऑब्वियसली इधर से वाई नीचे भी जाएगा, क्योंकि जितना इधर उ-, इधर से ऊपर गया इक्विलिब्रियम पोजीशन से उतना इधर नीचे जाएगा, तो ये भी वाई, ये भी वाई, तो जो एक्स्ट्रा लेंथ है वो कितनी है, टू वाई, और इस टू वाई लेंथ में जो लिक्विड का वेट होगा वो रिस्टोरिंग फोर्स प्रोवाइड करेगा। मान लेते हैं इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो ए है, तो हमें बस ये वेट निकालना है, तो ये वेट कितना होगा, एम जी, है ना, और ये रिस्टोरिंग फोर्स प्रोवाइड कर रहा है तो आप इधर माइनस का साइन लगा लो। और एम क्या होता है, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, तो इतने पार्ट का वॉल्यूम कितना होगा, एरिया इंटू हाइट, और मान लेते हैं लिक्विड की जो डेंसिटी है वो रो है, और मान लो कि इसके बेस से ये लिक्विड इनिशियली एल हाइट पे था, तो दोनों तरफ एल हाइट पे होगा, है ना, या एच हाइट पे था या एल पे था, जिसमें मर्जी ले, ठीक। So mass is volume into density, तो वॉल्यूम कितना होगा, एच, ए इंटू एच, है ना, ए इंटू एच, तो इसका एच कितना है, Y plus Y two Y, Y plus Y two Y, तो एम ये हो गया वॉल्यूम, ये तो वॉल्यूम हुआ, volume into density into G, और इक्वल टू क्या बना? अगर इसको आप थोड़ा सा रीअरेंज करके लिखो, हम ये प्रूव करना चाह रहे हैं ना कि ये shm करेगा या नहीं करेगा, तो ये जो shm करेगा तभी तो प्रूव होगा जब ऐसी एक इक्वेशन आ जाएगी। तो जरा इसको थोड़ा सा रीअरेंज करके अगर मैं नेक्स्ट स्टेप में लिखूं तो इसको ऐसे लिखा जा सकता है minus two A rho g into y, and this two A rho g is a constant. देखो अगर हम कह रहे हैं कि एक ऐसी इक्वेशन प्रूव कर दो F equal to minus K Y, तो ये जरूरी है कि ये जो बचता है ये कांस्टेंट होना चाहिए। तो अगर आपकी इस फॉर्म में एक इक्वेशन आ भी गई है तो पहले चेक करो कि ये जो है ये कांस्टेंट है या नहीं। ये कांस्टेंट ही तो है। Area of the cross section of tube is always constant, density is constant, G is constant, तो ये कांस्टेंट है। इस इक्वेशन से प्रूव हो गया कि ये shm कर रहा है, और अगर ये shm कर रहा है तो इसका टाइम पीरियड क्या होगा? Two pi under root mass of the body which is oscillating. कौन ऑसिलेट कर रहा है? ये लिक्विड ऑसिलेट कर रहा है। और इस लिक्विड का टोटल मास क्या होगा? इक्विलिब्रियम पोजीशन में यहां पर ये एल तक था, यहां पर भी एल तक था, तो टोटल कॉलम की लेंथ जो है वो टू एल हो गई। अगर हम इन कर्वेचर्स को इग्नोर कर दें, मान लो यहां से लेकर यहां तक की, यहां सेंटर से लेकर यहां तक की जो लेंथ है वो एल है और ये भी एल है, तो इक्विलिब्रियम, इसको मत देखो, इक्विलिब्रियम है ये, ये लिम्ब में लेवल यहां तक था, इधर यहां तक था, तो टोटल लेंथ कितनी थी? Two L. तो लिक्विड का वॉल्यूम है कितना, टोटल वॉल्यूम कितना है लिक्विड का? A into two L. Volume क्या होता है? एरिया इंटू लेंथ। और मास क्या होता है? Volume into density. Density of the liquid is this, so this is the total mass of the liquid. So M divided by K, यहां से हमको के मिला है ये, तो टू ए रो जी। तो बताओ क्या क्या कट गया? ए से ए कट गया, रो से रो कट गया, टू से टू कट गया, क्या बचा? ये बचा T equal to two pi under root L by G. L मतलब एक तरफ जितनी उसकी हाइट है वो L divided by G. G is acceleration due to gravity. समझ में आई बात आपको? अच्छा, इस डेरिवेशन को, ये तो मैथमेटिकल पार्ट हो गया, प्रॉपर लैंग्वेज के साथ लिखना। मैं हर वीडियो में ये बात बताता हूं आपके लिए। मैंने एक वीडियो भी बनाया है जिसमें मैंने डिटेल में बताया कि डेरिवेशंस को लिखना कैसे है। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे आप जरूर देखो जाके कि डेरिवेशंस को लिखना कैसे है। ये मैथमेटिकल पार्ट है, इसके अलावा जो मैंने समझाया है, जो मैंने बोला है, वो थ्योरी की फॉर्म में आपको लिखना होगा। तो मैंने डिटेल में उस वीडियो में बता रखा है, वहां से जाके आप देख लेना। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में नई डेरिवेशन के साथ, तब तक के लिए ऑल the very best.